Good morning students, welcome in the class tenth. जैसे कि आप सब जानते हैं, आज हम लोग देख रहे हैं हमारा विषय विज्ञान एक और हमारा पाठ चल रहा है बेटा पार्ट नंबर सात, यानी कि लेंस और उनके उपयोग, जिसमें हमने पिछले वीडियो में देखा कि लेंसेज क्या है, है ना, और लेंसेज के बारे में हमने पूर्ण जानकारी प्राप्त की कि हमने उसके अलग-अलग प्रकार देखे, उत्तल लेंस देखा, अवतल लेंस देखा, है ना। और पिछले, पिछली कक्षा में, जैसे नाइन्थ कक्षा में, नौवीं कक्षा में हमने गोलीय दर्पण के बारे में जो जानकारी प्राप्त की थी उसके बारे में भी हमने चर्चा की। और उसी के संदर्भ में जो आज हम लोग देखने जा रहे हैं वो है बेटा उत्तल लेंस और अवतल लेंस के अनुप्रस्थ काट पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण भाग जो है उसको, उसको दर्शाते हैं। उस भाग को मतलब लेंस के आधार पर जो प्रतिबिंब या आकृति हम लोग लेने वाले हैं उसको किस तरह से रखें और किस तरह से आकृति उल्टी सीधी क्या प्राप्त होगी हमें और कैसे प्राप्त होगी, बड़ी या छोटी प्राप्त होगी, उसको हम लोग जानने के लिए ये भाग देखने हमको बहुत ज़रूरी है, जिसमें वक्रता केंद्र है, वक्रता त्रिज्या, मुख्य अक्ष, प्रकाशीय केंद्र, मुख्य नाभि और आखिरी है बेटा यहाँ पे नाभ्यंतर। तो ये छह भाग हम लोग आज देखने वाले हैं। उसके पूर्व जैसे हमने ये एक किताब मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कक्षा नौवीं की। कक्षा नौवीं में जो हमने ये भाग देखा था गोलीय दर्पण से संबंधित चिन्ह जो हमने यहाँ पे पिछली कक्षा में देखा हुआ है, जिसमें हमने ध्रुव देखा हुआ था। ये देखिए पोल, जिसको ध्रुव हम लोग यहाँ पे पी द्वारा दर्शाते हैं। फिर वक्रता केंद्र यानी कि सी हमने देखा हुआ है। ये इसलिए देख रहे हैं क्योंकि इन सभी चिन्हों से मैं आपको प्रचलित याददाश्त दोबारा वापस लाने के लिए इन चिन्हों का उपयोग हमने किस, किस तरह पिछली कक्षा में किया था उसके संदर्भ में जानकारी बताना चाहता हूँ। और जैसे कि आपको इस साल ये किताब में गोलीय दर्पण के बारे में जो आकृति बताई है वही आकृति सेम यहाँ पे भी बताई गई है। इन्हीं के बारे में एक बार थोड़ा सा रिवाइज करके बताना चाहता हूँ, क्योंकि ये ध्रुव यानी कि पी जो कि यहाँ पे जो गोलीय दर्पण का भाग यहाँ पे दिख रहा है ना, ये गोलीय दर्पण का जो उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण जो हम लोग भाग ले रहे थे उस भाग को दर्शाने वाला मध्य बिंदु यानी कि ध्रुव हमने लिया था, जो कि यहाँ पे ये प्रिंसिपल एक्सिस यानी कि मुख्य अक्ष पर एकदम कोने पे मौजूद है, है ना, सिरे पर ये मौजूद है। वो उसको हम लोग दर्पण का ध्रुव कहते हैं। फिर वक्रता केंद्र हमने देखा था, वक्रता केंद्र यानी कि सी से हम लोग यहाँ पे दर्शाते हैं, जो कि ये गोलीय दर्पण का मध्य बिंदु होता है, जिसको हम लोग सी से दर्शाते हैं। वक्रता केंद्र हमने यहाँ पे देखा हुआ था। फिर हमने प्रिंसिपल एक्सिस देखा है। प्रिंसिपल एक्सिस यानी कि मुख्य अक्ष, मुख्य अक्ष यानी कि एम से होने वाला, मध्य बिंदु से होने वाला ध्रुव, दर्पण के ध्रुव तक आने वाली सीधी रेखा को, मध्य बिंदु से जाने वाली सीधी रेखा को हम लोग यहाँ पे मुख्य अक्ष कहते हैं। फिर हमने मुख्य नाभि देखा हुआ है, जिसको हम लोग प्रिंसिपल फोकस कहते हैं, है ना। प्रिंसिपल फोकस यानी कि एक विशिष्ट बिंदु पर मध्य में स्थित होता है, है ना। मतलब ये आ, मतलब ये जो वक्रता केंद्र है, वक्रता केंद्र और दर्पण के ध्रुव के मध्य में जो स्थित होता है उसको हम लोग मुख्य नाभि यानी कि प्रिंसिपल फोकस कहते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है वक्रता त्रिज्या, जिसको हम लोग रेडियस ऑफ कर्वेचर कहते हैं बेटा, आर से इसको दर्शाते हैं हम लोग, है ना। तो ये वक्रता त्रिज्या देखिए, वक्रता केंद्र से और गोलीय दर्पण के पृष्ठभाग तक जाने वाली रेखा को हम लोग क्या करते हैं, क्या कहते हैं यहाँ पे, वक्रता त्रिज्या कहते हैं, जिसको रेडियस ऑफ कर्वेचर भी हम लोग कहेंगे बेटा। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास दो वक्रता त्रिज्या यहाँ पे दी गई है, इसलिए ये एरो आपको यहाँ पे बनाकर बता गया, वक्रता त्रिज्या इसको कहते हैं। और आखिरी में हम लोग देखेंगे बेटा नाभ्यंतर, नाभ्यंतर यानी कि फोकल लेंथ, यानी कि दर्पण के ध्रुव से लेकर प्रिंसिपल फोकस यानी कि मुख्य नाभि तक, दर्पण के ध्रुव और मुख्य नाभि के बीच के अंतर को नाभ्यंतर कहते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है गोलीय दर्पण के ध्रुव और मुख्य नाभि के बीच की दूरी का नाभ्यंतर एफ, यानी इसको एफ हम लोग दर्शाएंगे, एफ से इसको हम लोग जान सकते हैं। तो ये हो गए हैं गोलीय दर्पण से संबंधित चिन्ह, है ना। उसी तरह से इस आकृति में भी आपको यहाँ पे सी दिखाई दे रहा है, सी दिखाई दे रहा है और आर दिखाई दे रहा है, है ना। तो ये दोनों चिन्ह हम लोग को यहाँ पे प्रचलित हैं, परंतु सी न दिखते हुए हमें यहाँ पे सी वन और सी टू दिख रहे हैं। सी वन और सी टू इसलिए दिख रहे हैं क्योंकि यहाँ पे जो हम लोग वक्रता केंद्र देखने वाले हैं, उत्तल दर्पण का और अवतल दर्पण का, ये दोनों, दोनों के वक, जो वक्रता केंद्र होंगे वो दो होंगे। क्यों दो होंगे, इसी के बारे में आप लोग को आज मैं बताने जा रहा हूँ। देखिए स्टूडेंट, जैसे आपके सामने यहाँ पे किताब में पेज नंबर इक्यासी पे जो हम लोग भाग देखने वाले हैं उसमें सबसे शुरुआत में है बेटा वक्रता केंद्र, जिसको हम लोग सेंटर ऑफ कर्वेचर सी द्वारा जानते हैं। तो लेंस का पृष्ठभाग जिस काल्पनिक गोले का भाग होता है, लेंस का पृष्ठभाग जैसे देखिए बेटा, अब हम लोग ने यहाँ पे कॉपी में लेंस का अनुप्रस्थ काट यहाँ पे बनाया हुआ है, उत्तल लेंस का अनुप्रस्थ काट है ये, और ये अवतल लेंस का अनुप्रस्थ काट है। तो इसी से हम लोग अभी चर्चा करेंगे। यहाँ पे C1 और C2, यहाँ पे दो वक्रता केंद्र यहाँ पे आपको बताया गया है कि यहाँ पे आपको बोला गया, देखिए इसी आकृति से मैं आपको समझा कर बताना चाहता हूँ कि लेंस का पृष्ठभाग, लेंस का पृष्ठभाग, ये दो पृष्ठभाग है लेंस के। तो जिस काल्पनिक गोले का भाग होता है, ये काल्पनिक गोले, दो गोले यहाँ पे बनाए गए हैं S1 और S2, ये दो गोलों का एक काल्पनिक, दो काल्पनिक गोलों का जो लेंस का पृष्ठभाग है उस गोले के केंद्र का, केंद्र को वक्रता केंद्र कहते हैं। उस गोले के केंद्र मतलब यहाँ पे एक गोले का केंद्र C1 है और दूसरे गोले का केंद्र C2 है। तो इन दोनों केंद्रों को हम लोग उस गोले का, गोले के केंद्र को वक्रता केंद्र हम लोग यहाँ पे कहेंगे। तो प्रत्येक लेंस को C1 तथा C2 ऐसे दो वक्रता केंद्र होते हैं। तो प्रत्येक गोले को यहाँ पे देखिए, प्रत्येक गोले को दो वक्रता केंद्र होंगे C1 और C2। जैसे उत्तल लेंस में है वैसे ही अवतल लेंस में भी यहाँ पे दो यहाँ पे इसके वक्रता केंद्र होंगे। अब हम लोग चलते हैं हमारे वक्रता त्रिज्या की तरफ। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर आर से इसको दर्शाते हैं। तो लेंस का पृष्ठभाग जिस काल्पनिक गोले का भाग होता है उस गोले की त्रिज्याओं R1 और R2 को लेंस की वक्रता त्रिज्या कहते हैं। यहाँ पे R1 और R2 चाहिए बेटा, क्योंकि R1 और R2 नहीं होते, R1 और R1 नहीं होते। यहाँ पे दो आपको यहाँ पे वक्रता त्रिज्याएं दी गई हैं जो कि आपको लेंस के पृष्ठभाग से, ये देखिए लेंस का ये पृष्ठभाग है जो कि गोले का भी, काल्पनिक गोले का भी भाग है। ये देखिए लेंस का पृष्ठभाग है और ये गोले का भी भाग है। तो यहाँ पे C1 से लेकर A के लगभग पास में जो त्रिज्याएं नजर आ रही है वो R1 है और C2 से शुरू होकर B के लगभग पास में प्रतिच्छेदित करती हुई एक रेखा यहाँ पे नजर आ रही है, वो R2 है। तो R1 और R2 यहाँ पे क्या हो गए, हमारे वक्रता त्रिज्या हो गए। तो उस गोली की त्रिज्याओं को लेंस की वक्रता त्रिज्या कहते हैं। तो इन त्रिज्याओं को हम लोग क्या कहेंगे, लेंस की वक्रता त्रिज्या हम लोग यहाँ पे कहेंगे। अब हम लोग चलते हैं बेटा हमारे मुख्य अक्ष की तरफ। मुख्य अक्ष यानी कि जिसे हम लोग प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं। तो प्रिंसिपल एक्सिस यानी कि लेंस के दोनों वक्रता केंद्रों से जाने वाली काल्पनिक रेखा को मुख्य अक्ष कहते हैं। तो देखिए लेंस के ये ये लेंस है हमारी, इस लेंस के दोनों वक्रता केंद्र मतलब ये C1 और C2, इन दोनों में से जाने वाली काल्पनिक रेखा को हम लोग यहाँ पे प्रिंसिपल एक्सिस यानी कि मुख्य अक्ष कहेंगे। ये बात समझ में आई आप लोग को। अभी हम लोग चलते हैं हमारे प्रकाशीय केंद्र की तरफ। अब प्रकाशीय केंद्र यानी कि ऑप्टिकल सेंटर है ओ, जो यहाँ पे बीच में लेंस के मध्य में आपको यहाँ पे दर्शाई गई है। तो प्रकाश किरण लेंस के जिस बिंदु से जाते समय विचलित नहीं होती, मतलब देखिए बेटा यहाँ पे आपको ये आकृति से अच्छा, मैं ये बाजू वाली आकृति से इसे दर्शाकर बताना चाहता हूँ। ये आकृति देखिए, ऑप्टिकल सेंटर यानी कि ओ, यहाँ पे इसके मध्य से जाने वाली रेखा जो जो कि ये मध्य बिंदु से ओ से जाकर जाते समय बिल्कुल भी विचलित नहीं हो रही है। विचलित हुई है क्या, इधर ऐसी सरकी क्या, या इस तरह से ऊपर गई है क्या, नहीं है, तो सीधी ही जा रही है। तो विचलित नहीं होना इसी को कहते हैं जब रेखा सीधी जाती है। तो जब प्रकाश किरण लेंस के जिस बिंदु से जाते समय विचलित नहीं होती, ऐसे मुख्य अक्ष पर स्थित बिंदु को लेंस का प्रकाशीय केंद्र कहते हैं। यानी कि ऐसे विचलित न होने वाली रेखा को हम लोग यहाँ पे उस लेंस का प्रकाशीय केंद्र कहेंगे। उसी तरह देखिए जैसे यहाँ पे पी थ्री विचलित नहीं हो रही है और ये लेंस के मध्य बिंदु से जाकर यहाँ पे Q3 बन रही है। उसी तरह यहाँ पे देखिए ये P1 जो है बेटा, ये ऐसे ऊपर से आती हुई आपको नजर आ रही है, मध्य बिंदु से जाकर यहाँ पे बिल्कुल भी विचलित ना होके Q1 बन रही है। वैसे ही यहाँ पे P2 जो आपतित किरण है वो O से परावर्तित होके यहाँ पे जा रही है, लेकिन वो भी विचलित नहीं हो रही है। तो यहाँ पे आकृति में बिंदु O से जाने वाली किरणें P1, Q1, P2, Q2 इत्यादि सीधी सरल रेखा में जाने के कारण बिंदु O यह प्रकाशीय केंद्र है। तो यदि हम लोग O को प्रकाशीय केंद्र मानकर चलते हैं तो O क्या होगा, यहाँ पे एक ऐसा बिंदु कि जिसमें से जाने वाली रेखाएँ जब विचलित नहीं होती उस बिंदु को हम लोग प्रकाशीय केंद्र कहेंगे। ठीक है, अब हम लोग देखिए यहाँ पे दूसरी भी आकृति है बेटा, ये उत्तल लेंस की है, ये अवतल लेंस की है। अवतल लेंस से भी सेम घटना यहाँ पे घटित होती हुई आप लोग को नजर आ रही है। P3 जो कि सीधी रेखा यहाँ से मध्य बिंदु से जा रही है वो Q3 बनी, बिल्कुल भी विचलित नहीं हुई। P1 आपतित किरण जब मध्य बिंदु O से जा रही है, प्रकाशीय केंद्र से जा रही है, तो वो भी विचलित नहीं हुई, वो Q1 बनी। और P2 जब ये प्रकाशीय केंद्र O से जा रही है वो भी विचलित न होते हुए Q2 बनी। तो इन तीनों रेखाएँ को हम लोग यहाँ पे P1, Q1, P2, Q2 और P2, P3, Q3 को यहाँ पे हम लोग प्रकाशीय का बिंदु बिंदु O से जाने वाली सीधी रेखाएँ कहेंगे, विचलित रेखाएँ नहीं कहेंगे। अब हम लोग चलते हैं हमारे अगले भाग की तरफ, वो है बेटा मुख्य नाभि यानी कि प्रिंसिपल फोकस। अब देखिए प्रिंसिपल फोकस को दर्शाने वाली आपको यहाँ पे आकृति नजर आ रही है। ये है उत्तल लेंस और ये है अवतल लेंस। अवतल लेंस और उत्तल लेंस दोनों में से जाने वाली कुछ रेखाएँ जब ये गमन करती है, उत्तल लेंस से जब मुख्य अक्ष से जाने वाली रेखा है उसको समांतर रेखा है, जब ये गम, गमन करती है, आपतित होती है, तब ये एक जगह पर आकर यहाँ पर देखिए F1 से जाने वाली, F1 मतलब मुख्य अक्ष के ऊपर समांतर जाने वाली रेखाएँ जो है वो एक बिंदु पर अभिसृत होती है, है ना। उस बिंदु को हम लोग यहाँ पे मुख्य नाभि कहेंगे। मतलब यहाँ पे आपको दो मुख्य नाभि मिल रही हैं, F1 और F2। ये समझ में आ रही है आपको बात? यहाँ पे F1 और F2, यहाँ पे दो मुख्य नाभि आपको यहाँ पे मिल रही है। ये मुख्य नाभि क्यों बनी, कैसे बनी, इसके बारे में आपको मैं बता रहा हूँ। देखिए उत्तल लेंस में जब मुख्य अक्ष के समांतर गमन करने वाली आपतित प्रकाश किरणें लेंस पर पड़ती है, तब अपवर्तन के पश्चात वह मुख्य अक्ष पर एक बिंदु पर अभिसृत होती है। उस बिंदु को उत्तल लेंस की मुख्य नाभि कहते हैं। यहाँ F1 तथा F2 ये मुख्य नाभि है। ये देखिए बेटा, उत्तल लेंस की मुख्य नाभि अगर आपको पूछी गई तो आप यहाँ पे डायरेक्टली बता सकते हैं कि F1 और F2 उत्तल लेंस की मुख्य नाभि है, क्योंकि जब मुख्य अक्ष के समांतर, मुख्य अक्ष के समांतर यहाँ पे देखिए बहुत सारी नीली रेखाएँ आपको यहाँ पे नजर आ रही है। वो नीली रेखाएँ मुख्य, मुख्य अक्ष के समांतर जाती हुई ये उत्तल लेंस पर पड़ती है, तब वो अपवर्तन के पश्चात, अपवर्तन यानी कि ये लाल रंग की बनकर, ये सॉरी ये लाल नहीं है, ये तो पिंक रंग की है, पिंक रंग की बनकर वो एक बिंदु पर अभिसृत होती है, अभिसृत होती है और उस बिंदु को ही उत्तल लेंस की मुख्य नाभि कहते हैं। तो ये दूसरी मुख्य नाभि होगी, ये पहली मुख्य नाभि होगी, पहली मुख्य नाभि F1 है, दूसरी मुख्य नाभि होगी F2। ये इस बात समझ में आई। तो आकृति 7.5 अ में दिखाए अनुसार उत्तल लेंस में मुख्य अक्ष के समांतर गमन करने वाली आपतित प्रकाश किरणें अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष पर अप, एकत्रित होती है, यानी कि एकत्रित होती है, उसको अभिसृत होती है भी कहते हैं। इसलिए इस लेंस को अभिसारी लेंस भी कहते हैं। यदि कभी आपको पूछा गया कि यह आकृति देखकर आप यह मुझे यह बताइए कि ये उत्तल लेंस इसको दूसरा नाम क्या बोलेंगे, तो यह उत्तल लेंस से गमन करने वाली किरणें, आपतित किरणें जो है वो अपवर्तन के पश्चात एक जगह पर एकत्रित होती है, इसीलिए इसको अभिसृत होती है ये भी कहेंगे। इसीलिए उत्तल लेंस का दूसरा नाम अभिसारी लेंस भी होता है। ये बात समझ में आ रही है आपको। अब हम लोग चलते हैं बेटा अवतल लेंस की तरफ। ये दूसरी आकृति के बारे में हम लोग अभी बात करेंगे। तो देखिए अवतल लेंस में मुख्य अक्ष के समांतर, देखिए ये मुख्य अक्ष है, है ना, यहाँ पे भी हमको दो मुख्य नाभि मिल रही है, पहली मुख्य नाभि F1 और दूसरी मुख्य नाभि है बेटा F2। तो यहाँ पे दो मुख्य नाभि आपको मिलती है। तब अवतल लेंस में मुख्य अक्ष के समांतर गमन करने वाली आपतित प्रकाश किरणें अपवर्तन के कारण, ये देखिए अपवर्तन के कारण इस प्रकार से अपसरित होती है। ये देखिए अपवर्तन, ये देखिए आपतित किरण जो है ना ये इस तरह से विचलित होती हुई आपको नजर आ रही है, जो कि सामने तक विचलित हो रही है। इसको अगर बढ़ा दिया जाए, ये दूसरी समांतर रेखा है, ये भी इस तरह से इस दिशा में अपवर्तन के पश्चात विचलित होती हुई आपको नजर आ रही है। मतलब अपवर्तन के कारण इस प्रकार से अपसरित होती है, इसको अपसरण कहते हैं, दूर जाना। अपसरित होती है कि जैसे कि मुख्य अक्ष पर स्थित बिंदु से दूर फैल रही है, मतलब मुख्य अक्ष के बिंदु से क्या हो रही है बेटा, वो दूर फैल रही है। तो आकृति 7.5 ब इस बिंदु को अवतल लेंस की मुख्य नाभि भी कहते हैं। आकृति 7.5 ब में ये देखिए 7.5 जो है ये ब आकृति है, इस बिंदु को, इस बिंदु को अवतल लेंस की मुख्य नाभि कहते हैं। ये देखिए इस तरह से ये अपसरण होकर यदि इसको इस F1 पे ही एकत्रित किया जाए पूर्व जगह पर, तो वह F1 यह मुख्य नाभि से ही अपसरित होती हुई आपको यहाँ पे नजर आ रही है ना। और यहाँ पे दूसरा बिंदु आपको मुख्य नाभि का यहाँ पे मिल रहा है, वो होगा बेटा F2। तो यहाँ पर F1 तथा F2 यह दो मुख्य नाभि होगी।
ये हो गया हमारा अवतल लेंस के बारे में जानकारी। तो आकृति 7.5 ब में दिखाए अनुसार अवतल लेंस के मुख्य अक्ष के समांतर गमन करने वाली, ये देखिए मुख्य अक्ष के समांतर गमन करने वाली नीली रेखाएँ यानी कि आपतित प्रकाश किरणें अपवर्तन के पश्चात, अपवर्तन के पश्चात एक दूसरे से दूर फैल जाती हैं, एक दूसरे से क्या होती है बेटा, दूर फैल जाती है। यहाँ पे दूसरी अगर मैं आपतित किरण यहाँ पे दो बना लेता तो वो भी इस तरह से दूर फैलती हुई आपको यहाँ पे नजर आती। तो दूर फैल जाती है यानी कि इनका अपसरण होता है, इसलिए इस लेंस को अपसारी लेंस भी कहते हैं। मतलब यदि कभी आपको अवतल लेंस का दूसरा नाम यदि आपको पूछा गया तो आप लोग डायरेक्टली बोल सकते कि हाँ, इस लेंस को अपसारी लेंस कहते हैं, क्योंकि इस लेंस के आ, अंदर आने वाली आपतित किरणें अपसरण होके वो दूर फैलने लगती हैं, इनका अपसरण होता है, इसी वजह से इस अवतल लेंस को हम लोग अपसारी लेंस भी कहते हैं। तो ये दो चीज़ें आप लोग हमेशा बात ध्यान में रखना कि उत्तल लेंस से गमन करने वाली रेखाएँ जब एकत्रित होती हैं, इन, इनको अभिसृत होती है कहते हैं, और इसीलिए उत्तल लेंस का दूसरा नाम अभिसारी लेंस है। और उसी प्रकार अवतल लेंस का दूसरा नाम जब इसके ऊपर आपतित होने वाली किरणें अपसरण होकर दूर फैलने लगती है, इसलिए अवतल लेंस का दूसरा नाम अपसारी लेंस भी होता है। ये हम लोग आराम से आसानी से हमेशा बता सकते हैं। अब हम लोग चलते बेटा हमारे अगली भाग यानी कि आखिरी भाग की तरफ, वो है हमारा नाभ्यंतर यानी कि फोकल लेंथ। फोकल लेंथ यानी कि एफ, जो कि स्मॉल एफ से यहाँ पे दर्शाया गया है। तो फोकल लेंथ यानी कि मैं आपको यहाँ पे अंतर बताना चाहता हूँ। ये देखिए पिंक वाली एक सीधी रेखा यहाँ पे आपको नजर आ रही है, जो कि यहाँ पे मुख्य नाभि, मुख्य नाभि जो है F2, यह मुख्य नाभि है, और वहाँ से लेकर ये प्रकाशीय केंद्र के बीच की दूरी का जो अंतर होता है उसे हम लोग नाभ्यंतर कहते हैं। देखिए लेंस के मुख्य नाभि, लेंस की मुख्य नाभि तथा प्रकाशीय केंद्र के बीच की दूरी को, प्रकाशीय केंद्र यहाँ पे O है, इस यहाँ से यहाँ तक, ये इसके यहाँ O से लेकर ये F2 के अंतर को हम लोग यहाँ पे नाभ्यंतर कहते हैं। ये आपको हमेशा याद रखना है, इस परिभाषा को आपको हमेशा कभी पूछा गया तो आपको बताना आना चाहिए। उसी तरह देखिए बेटा, ये उत्तल लेंस की नाभ्यंतर को भी हम लोग जानना चाहते हैं। यहाँ पे भी F1 लेंस की मुख्य नाभि, ये देखिए अपवर्तित अपवर्तन होने के बाद ये जो पूर्व हम लोग यहाँ पे F1 का अंतर यहाँ पर ले रहे हैं, मतलब ये मुख्य नाभि से लेकर प्रकाशीय केंद्र के बीच के दूरी को हम लोग यहाँ पे नाभ्यंतर कहेंगे। तो F1 से लेकर O के बीच का अंतर ये जो होगा यहाँ पे हम लोग इसको हम लोग यहाँ पे नाभ्यंतर कहेंगे। तो ये हो गया हमारा नाभ्यंतर। इसके बाद आपको एक साहित्य कृति करके देखना है कि जब उत्तल लेंस और पर्दा एक बड़ा कागज़ लेकर मीटर पट्टी और लेंस के सहायता से हम लोग स्टैंड पर रख के किसी वस्तु को, जैसे कि पेड़ या इमारत को देखना चाहते हैं, वो तो किस तरह से हमें नज़र आता है उस कागज़ के पट्टी पर, मीटर पट्टी पर वो किस तरह से हमें दिखता है, ये सब चीज़ें हम लोग अगले वीडियो में ज़रूर देखेंगे। तब तक जितना पोर्शन आज हम लोग ने पढ़ा है वो सब आप लोग अच्छे से ध्यान में ध्यान से पढ़कर समझने की कोशिश कीजिए और इसे याद रखिए, क्योंकि इसी के आधार पर परीक्षा में प्रश्नोत्तर आपको पूछे जाते हैं, है ना। अगले वीडियो तक आप लोग अपना खुद का ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और कोरोना से बचने के लिए दो गज की दूरी रखिए, मास्क ठीक से पहनिए और बार-बार हाथ धोते रहिए। Thank you class, take care, bye.